अब अमेरिका ऐसी हरकतें काफ़ी बार करता आया है। हिस्ट्री में भी हमने बहुत सारे ऐसे केसेस पढ़े हैं जब यूएस का, अमेरिका का दोगलापन हमारे सामने आया है। आज एक और बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीज़ सामने आई है। आज का सेशन ट्रस्ट मी अभी कुछ ये अगले दस मिनट आपके लिए बड़े इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, मेरे साथ बना, बने रहिएगा। हाल ही में यूएस ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है, बाइडन जी ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है कि ये जो वॉर चल रही है, आपको पता है रशिया ukraine war चल रही है, फेब में शुरू हुई थी लास्ट ईयर, डेढ़ साल हो गया है आसपास और वो ख़त्म ही नहीं हो रही है, ठीक है। बीच में ये हुआ था कि ukraine को जो है nato का मेंबर बनाना चाहते हैं ये वगैरह वगैरह, ये सारी बातें हुई थी और कहीं ना कहीं एक पॉइंट सबसे बड़ा लड़ाई का यही था कि जो है <clears throat> nato जो है ukraine को अपने अंदर लेना चाहता है, तभी ये सारी चीज़ें हो रही थी, ठीक है। अभी जो है बड़ा इंटरेस्टिंग, और आप जो बोलते हो ना कि कह के कुछ लोग कुछ कहते हैं, कुछ प्रॉमिस करते हैं और फिर पलट जाते हैं, वैसा ही कुछ यूएस ने किया है और बोला है कि अभी हम ukraine को अपने अपने ग्रुप में जो है, I mean to say NATO में जो है शामिल नहीं कर सकते। ये बड़ा ही प्री मैच्योर डिसीजन होगा, या फिर अभी तो प्री मैच्योर स्टेज है, अभी बहुत सारी चीज़ें चाहिए ukraine को उसके लिए एलिजिबल होने के लिए। तो क्या है ये सारी चीज़, ये जानेंगे आज के सेशन में। शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ कि अगर आपको 2023 में किसी भी सरकारी पेपर में, सरकारी एग्ज़ाम में और सरकारी सिलेक्शन आप बोल सकते हो, एक बहुत ही बेहतरीन जॉब चाहिए तो आपके पास बहुत सारे मौके हैं। नाबार्ड का नोटिफिकेशन किसी भी आ सकता है, किसी भी टाइम आ सकता है, सेबी ऑलरेडी चल रहा है। सो, आपके लिए एक बहुत ही दो यहाँ पर पैक्स मैं बताती हूँ। एक बैंक महापैक प्लस है जिसमें सारे बैंकिंग के एग्जाम्स आते हैं, सारे स्टेजेस की तैयारी करवाई जाती है, नोट्स पीडीएफ सब मिलते हैं। और यहाँ पर रेगुलेटरी के महापैक में आपका नाबार्ड सेबी ये सारी चीज़ें जो है रेगुलेटरी वाले एग्जाम सारे आते हैं। अगेन सारे स्टेजेस की तैयारी और पीडीएफ वगैरह मिलती है। इसको करने के लिए आपको Adda247 का ऐप सबसे पहले डाउनलोड करना है और वहाँ से एनरोल करिएगा Y six seven four code use करके, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। शुरू करते हैं। तो देखिए आप सभी को पता है कि ये इनके स्टेटमेंट आप देख सकते हैं, ukraine जो है अभी रेडी नहीं है nato का मेंबर बनने के लिए। मैं आप सभी को बता दूं कि ये जो वॉर है कहीं ना कहीं इसका जो सबसे बड़ा रीज़न माना जा रहा था वो यही था कि nato जो है वो चाहता है ukraine को अपने अंदर शामिल करना, और अगर ukraine nato में शामिल हो जाता तो ukraine अगर मान लो हो जाता तो you I mean to से जो यूएस है या फिर जो nato के मेंबर्स है जिसमें से सबसे बड़ा यूएस ही है, वो रशिया के बॉर्डर पर आकर खड़ा हो जाता है। आपको पता है कि ये अगर ukraine का बॉर्डर है तो यहाँ पर रशिया है, ठीक है। तो अगर ये ukraine nato का पार्ट हो जाता तो उसकी जो मिलिट्री फोर्सेस हैं, nato की जो मिलिट्री फोर्सेस है वो रशिया के बॉर्डर पर आके खड़ी हो जाती, यानी यूएस ये रशिया के बॉर्डर पर आके खड़ा हो जाता, जो कि रशिया को या फिर किसी भी कंट्री को नहीं अच्छा लगता, राइट। सो कहीं ना कहीं ये सब हो उससे पहले ही, इससे पहले ही आप सभी को पता है रशिया ने क्या किया कि रशिया ने बोला कि यहाँ पर ना ये दो जगहें हैं, डोनेस्क और लुहांस्क, जिनको हम मिला के दोनबास भी कहते हैं। तो ये ना ukraine से खुश नहीं है, हम इनको इंडिपेंडेंट, हम इनको आज़ादी दिलाना चाहते हैं। और वो आज़ादी दिलाने के लिए इस तरीके से जो है वो शायद 24 फरवरी का वो दिन था पिछले साल जब ये ukraine में इन दोनों को आज़ादी दिलाने के लिए यहाँ पर घुसे थे और फिर लड़ाई ख़त्म ही नहीं हुई है, आप सभी को पता है।
ठीक है। और अब वो अपनी बयान से पलट गए हैं कि हमें लगता है कि अब अब मैं आपको एग्जैक्टली स्टेटमेंट्स बताती हूँ, आपको बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा कि क्या एग्जैक्टली बोला है। तो उन्होंने बोला है एक इंटरव्यू में, इट इज़ वेरी प्रीमेच्योर, ये ना बहुत अभी प्रीमेच्योर टाइम है, ठीक है। और अगर ukraine nato में शामिल होना चाहता है तो हम वो तब सोचेंगे जब वॉर खत्म हो जाएगी, जब पीस मेंटेन हो जाएगा। अरे ukraine को जरूरत तो अभी है, राइट। देखिए आप समझने की कोशिश करिए, ukraine को जरूरत कब है? जरूरत अभी है ना। और आप बोल रहे हो, पहले आपने बोल दिया कि हाँ करेंगे, और अब आप ये बोल रहे हो कि एक बारी पीस मेंटेन, एक बारी पीस अग्रीमेंट कर लो रशिया के साथ, उसके बाद हम सोचेंगे, तब भी हम सोचेंगे, ठीक है, ओके, ठीक है जी। और और <laughs> अजीब बात तो ये है कि ये देखो उसके बाद ये ये भी बोल रहे हैं कि हम शामिल नहीं करवा सकते, बट जो वेपन्स है ना, वेपन या जो भी आर्म्स एमिनेशन है आपकी सिक्योरिटी के लिए, ukraine की सिक्योरिटी के लिए, वो हम प्रोवाइड करते रहेंगे। तो आप देख रहे हो, मतलब हमारा बिजनेस नहीं बंद होना चाहिए। आपका बिजनेस ही तो यही है ना, दो देशों को लड़वाते हो और ये वेपन्स भेजते हो वहां पर, राइट। तो हमारा बिजनेस नहीं बंद होना चाहिए और हम शामिल भी नहीं करेंगे, ठीक है। सो ओके, मैं ये पढ़, पढ़ना चाहती हूँ बिकॉज ये बहुत इंटरेस्टिंग है। सो यूएस और जो nato है would continue to provide President Zelensky and its forces the security and weaponry they need to try to end the war with Russia. अच्छा, पहले ये ये लाइन ही बड़ी फनी नहीं है। आप आर्म्स एंड एमिनेशन भेज रहे हो वॉर रोकने के लिए, वॉर रोकने के लिए हथियार भेजे जाते हैं या वॉर को बढ़ाने के लिए भेजे जाते हैं, सोच कर देखिएगा। चलिए ओके, आगे हम देखते हैं। ओके, फिर उन्होंने बोला कि और मुझे ये भी लगता है कि अभी जो nato में सारे मेंबर्स हैं ना, क्योंकि आपको पता है nato में, nato का मेंबर बनने के लिए बहुत सारे कंडीशंस होते हैं। एक कंडीशन ये होता है कि nato के जितने भी ऑलरेडी मेंबर्स हैं ना, उनकी सहमति होनी चाहिए। अगर सहमति नहीं है तो नया कोई मेंबर नहीं परमिट हो सकता है। तो उनका ये भी बयान है कि आई डोंट थिंक कि अभी nato के मेंबर्स में ही यूनानिमिटी है, एकजुटता है कि हम ukraine को अपना पार्ट बना सकते हैं। अच्छा जी, ये बात आपको पहले नहीं पता थी, ठीक है। दूसरा ये यहाँ पर ये कहते हैं कि ओके, हाँ, सो दूसरा उन्होंने एक ये बात कही और ये तो सच बात कह दी। उन्होंने बोला कि अगर ukraine मान लो nato का पार्ट बन जाता है तो nato का एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्लॉज है जो ये कहता है कि जी एक देश पर अगर अटैक किया किसी ने तो वो nato पर पूरे ग्रुप पर अटैक माना जाएगा, यानी फिर यूएस भी ऑफिशियली वॉर का पार्ट बन जाएगा, ठीक है। तो यहां पर उन्होंने यही बोला है, if the war is going on then we are all in the war, we are at war with Russia if that were the case. अगर ऐसा होगा तो हम भी ऑफिशियली वॉर का हिस्सा बन जाएंगे। और देखिए किसी भी देश के प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, जो भी लीडर होते हैं उनको जनता को जवाब देना पड़ता है। आप किसी तीसरे के लिए, आप किसी तीसरे देश के लिए अपने देश में अगर अपने देश के लोगों को, अगर आपके देश के लोगों को खतरा हो रहा है या फिर वॉर जैसे सिचुएशन आ रही है तो ये उनके वोट बैंक बैंक पॉलिटिक्स के लिए बहुत अच्छा नहीं है। तो सबको जवाब देना पड़ता है, तो कहीं ना कहीं उनकी सीट पर भी एक आँच आ सकती है अगर वॉर हुआ तो यूएस और रशिया का, ठीक है। हालांकि इसके चांसेस दिख नहीं रहे हैं। तीसरा उन्होंने ये बोला है, जैसा कि मैंने बताया कि अभी तो ukraine जो है वो क्वालिफाई ही नहीं करता है nato का मेंबर बनने के लिए। कैसे? क्योंकि जो है एक सबसे बड़ी कंडीशन एक तो ये होती है कि जो भी कंट्री है वो कंट्री जो है हंड्रेड परसेंट डेमोक्रेसी उसमें होनी चाहिए, ठीक है। एक तो कंडीशन हमने पहले पढ़ ली कि सारे nato मेंबर्स की सहमति होनी चाहिए। दूसरी ये है कि मान लो ukraine को ज्वाइन होना है तो ukraine में हंड्रेड परसेंट डेमोक्रेसी होनी चाहिए। अब हंड्रेड परसेंट डेमोक्रेसी तो है नहीं ना, जब थी तब थी, अब तो नहीं है ना। ये मैप हमने अभी अभी देखा है ना, हाँ ये मैप हमने अभी अभी देखा है ना, ये जो रेड वाला एरिया है ये तो सारा रशिया ने हथियाया हुआ है। अब ukraine ये कहता है कि अच्छा चलो ठीक है इसको छोड़ दो, जिसमें जहां जहां डेमोक्रेसी है उसको शामिल कर लो। अब वो कहते हैं कि नहीं ये तो रूल्स के अगेंस्ट हो जाएगा। तो आप समझ रहे हो कि अब जो है वो क्वालिफिकेशंस वाली जो जो हम बोलते हैं ना, पहले तो बच्चों को बोल दिया कि आ जाओ आ जाओ एग्जाम दे लो, जब वो सेंटर पे पहुंच गए, जब उन्होंने तैयारी कर ली तब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया निकाल रहे हैं, ठीक है। सोच के देखो, आप किसी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, पहले बोल दिया जाता है कि सिर्फ ग्रेजुएशन है, आपने पढ़ लिया, और फिर जब आप जब जब आप जब you know जब एग्जाम दिन आया है, एग्जाम से एक दो दिन पहले आपको एक कि ग्रेजुएशन में भी ये स्पेसिफिकेशन होनी चाहिए, अगर नहीं है तो आप कल पेपर में नहीं बैठ सकते हो। तो ऐसा सही कुछ देखने को मिला। तो I hope ये पूरा मुद्दा आपको बड़ा इंटरेस्टिंग लगा होगा, ठीक है। अगर आपको इंटरेस्टिंग लगा हो या फिर कोई अगर आपको इंटरेस्टिंग लगा हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और ये भी बताइएगा nato का क्या फुल फॉर्म है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है और इसका एस्टैब्लिशमेंट ईयर कब का है, ठीक है। मेरे साथ जुड़ने के लिए पिंकी current affairs Adda247, ये मेरा टेलीग्राम है, आप यहाँ पर जुड़ सकते हैं। और जैसा कि मैंने बोला, आप अगर आपको किसी भी कोर्स में एनरोल करना है, Y six seven four is the code you should use, ताकि आप इस साल अपना सिलेक्शन इंश्योर कर सको। आज के लिए इतना ही, thank you so much.